कि क्यों जेन चोधरी याद आ रहे? जो रमाला सुगर मील है उस मील को वर्सों से वहां का किसान मांग करता था कि इस मील का आप विस्तारी करण कर दो लेकिन किसी ने उसको सुना नहीं मुझे याद है कि जैसी योगी अधितिनाज जी से इसकी चर्चा हुई किसानों की तो सबसे पहले चोधरी साब के जनम दिन पर माननिय मुख्यमंतरी जी ने 500 करोड रुपे की लागत से वो नई चीनी मील बना करके चोधरी साब के सपनों को और समर्पित करने का काम उस सुबर मील को किया लगातार हम लोगों की मंसा है और सबसे बड़ी बात क्या है सबसे बड़ी बात यह है कि जब बात आती है ज एक काउंटर कोशन आप से सुरेश भाई क्योंकि आपको जाना इसलिए मैं जल्दी पे बूछ रहा हूं एक काउंटर कोशन आप से क्या यह नहीं समझा जाए कि बीजेपी अपने दम पर लड़ पाने में पश्चिमी यूपी में नाकाम है उसको एक बैसाखी चाहिए रा गलत रास्ता चुल लिया अब गलत रास्ता चुल लिया यह बात तो इसलिए कही जा रही है कि आपने देखा होगा के एक वीडियो वाइरल हो रहा है और वीडियो में लोग बोल रहे हैं समाजवादी पार्टी के लोग बोल रहे हैं भूस बर देंगे और भूस बर देंग मुझे बताइए जब राश्टिय लोगदल का गडबंदन हो गया सीटे अनाउंस हो गई तो आज की तारिक में 26 जनवरी के दिन पर चुनाव होना है दस फरवरी को 15 दिन पहले क्यों चारा डाला जारा राश्टिय लोगदल के आगे यह बीजेपी की कमजोरी नहीं दिखा र पर चुनावानाश्टिय जनता नहीं कि यह बात तो आम जनता बोल रही है माने गरहमंत्री जीने बहुत विचार करके बोला होगा चुक्कि स्वावाई करूप से युवानेता जैन चोदरी है और यदि किसी नेता के बारे में उसको सही राए देने के बारे में देश का को स्विकार कर दिया किसानों से माफी मांगो 700 किसानों को याद करो सुरिश भाई उनसे उनके पास क्यों नहीं जा रहे हैं आप लोग जैन चौधरी का ट्वीट है को बच्चे नहीं जैन चौधरी सांसद हैं जेन चौधरी के ट्वीट पढ़िए ना क्या लिख रहे हैं, नियोता मुझे नहीं 700 किसान परिवारों को दो जिनके घर उजड़ गए, आप देख रहे हैं न, अरे मैं ट्वीट देख रहा हूं, 12,000 किसानों के खिलाब जूटा मुकदमा किसे ने कायम कराया था, और वहां क परिवारों पर बोटर लिश्ट सामने रखकर के जो सेना में जवान जाने थे, पुलिस में जवान जाने थे, उनके खिलाब जूटा मुकदमा किसे ने कराया था, मुझे फड़गर में आग लगा कर किसे ने किया था, अब तो वो चले गए ना, अब तो गड़बंदन हो अब कहा बचा है? बीजेपी को क्यो जरूरत है? बीजेपी क्योव कम्जोर घायता थील करारी है? कि भीजेपी बस मिस हो गई? गटवंदन दिल्ली का है गटवंदन दिल्ली का है गटवंदन जद्दा का नहीं है मद्दाताओं का नहीं है और आपने देखा हुगा किस तरह से चाहे वो आप सिवाल खास ले लो चाहे आप मोरना ले लो किस तरह से समाजबादी पार्टी ने लोगों को प्लांट करने का क झाल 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 झाल